Last week crypto investors and trader के लिए काफ़ी पेनफुल रहा है। bitcoin के प्राइस में ट्वेल्व थाउजेंड डॉलर तक का फॉल हमें देखने को मिला, जो होता है थर्टी फाइव परसेंट के अराउंड। bitcoin के प्राइस क्रैश के बाद Ethereum, ADA, B N B, X R P, Sol सभी ओल्ड कॉइन में हमें डंपिंग देखने को मिली है। लूना क्रैश के बाद bitcoin के प्राइस ने थर्टी थाउजेंड के लेवल को होल्ड करके रखा हुआ था, बट लास्ट वीक bitcoin ने अपने इस सपोर्ट को भी ब्रेक कर दिया है और ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर को ऑलमोस्ट टच करने ही वाला था। इसी के बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे एंड एनालाइज करेंगे bitcoin के चार्ट को। Welcome to our channel Crypto Minders. अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले एनालाइज करते हैं bitcoin के चार्ट को। क्या पैटर्न एंड सिनेरियो बनते हुए दिख रहे हैं bitcoin के चार्ट पर। लूना का जो क्रैश था उसकी वजह से मार्केट में लूना डेवलपर्स ने मैसिव अमाउंट में bitcoin सेल किए थे, जिसकी वजह से bitcoin में हमें फॉल देखने को मिला था फोर्टी थाउजेंड से लेकर ट्वेंटी एट थाउजेंड डॉलर तक का। मार्केट में वैसे भी बियर ट्रेंड चल रहा था एंड लास्ट कुछ वीक से bitcoin ने ट्वेंटी एट से थर्टी थाउजेंड की जो रेंज है उसे होल्ड करके रखा हुआ था, जहां से bitcoin में हमें लास्ट बियर रन में रिकवरी भी देखने को मिली थी और bitcoin ने अपने ऑल टाइम हाई सिक्सटी नाइन थाउजेंड को टच किया था। बट जैसे ही bitcoin ने अपने इस सपोर्ट को ब्रेक किया लास्ट वीक, bitcoin के प्राइस में हमें रैपिड फॉल देखने को मिला। अगर आपने हमारे bitcoin एनालिसिस के वीडियो देखे होंगे तो हमने हर वीडियो में यही बात की थी कि बिट-, bitcoin का प्राइस ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर को टच करने के लिए ज़रूर जा सकता है, जैसा कि आज हमें bitcoin के चार्ट पर देखने को भी मिला। ट्वेंटी थाउजेंड का जो लेवल है वो bitcoin के लिए हिस्टोरिकली भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी bitcoin के प्राइस में हमें थोड़ी रिकवरी भी देखने को मिली है टू थाउजेंड डॉलर तक की। इसके अलावा आर एस आई इंडिकेटर हमें शो कर रहा है कि मार्केट अभी एक्सट्रीम ओवरसोल्ड टेरिटरी में है, जिसका मतलब है यहाँ से हमें मार्केट में थोड़ा बाउंस बैक देखने को जरूर मिलेगा, जैसा कि आप चार्ट पर देख भी सकते हो। अगर ये रिकवरी स्ट्रॉन्ग होती है तो, तो मार्केट यहाँ से थर्टी थाउजेंड लेवल की तरफ मूव कर सकता है, जहाँ पर हमारा फिफ्टी डी एम ए भी है और नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल भी है। अगर ये रिकवरी वीक रहती है तो मार्केट यहाँ से ट्वेंटी थाउजेंड को ब्रेक करके सेवेंटी थाउजेंड डॉलर को भी टच कर सकता है। अब बात करते हैं रीज़न क्या है मार्केट में इस सडन फॉल के पीछे। फर्स्ट रीज़न है दोस्तों, वर्ल्ड में जितनी भी फाइनेंशियल मार्केट है सभी में आपको अच्छा खासा फॉल देखने को मिलेगा। America, Japan, Australia and India सभी के शेयर मार्केट में गिरावट आई है और इसके अपोजिट जो इन्फ्लेशन रेट है वो अपने ऑल टाइम हाई पर चल रही है, जिसकी वजह से जो इन्वेस्टर्स है वो अपनी पोजीशन को सेल करके निकल रहे हैं मार्केट से और मार्केट से पैसा निकाल रहे हैं। यही सेम पैटर्न हमें crypto मार्केट में भी देखने को मिल रहा है, बस डिफरेंस इतना है कि crypto market 24 hour run करती है, इसलिए ये ज़्यादा वॉलेटाइल है और इसमें हमें अप एंड डाउन भी ज़्यादा देखने को मिलता है।
सेकंड रीज़न है दोस्तों फंडामेंटली गुड प्रोजेक्ट का फेल होना। फर्स्ट लूना प्रोजेक्ट के फेल होने से crypto मार्केट पूरी तरह से हिल गया था। बहुत सारे लोगों का पैसा इसमें ख़त्म हो गया एंड रिसेंटली सेल्सियस crypto के साथ भी हमें यही सब देखने को मिला है। एक दिन में 70% तक का फॉल हमें इसके प्राइस में देखने को मिला और इन्होंने अपने विड्रॉल सर्विसेज को क्लोज डाउन कर दिया है। लूना के बाद सेल्सियस प्रोजेक्ट का फेल होना इन्वेस्टर्स के कॉन्फिडेंस को लूज कर रहा है, जिसकी वजह से crypto करेंसी में हमें सेलिंग देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं आपको इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए। आप किसी भी मार्केट को स्टडी कर सकते हैं, स्टॉक मार्केट या फिर forex market. Bull and bear run आपको देखने को मिलेंगे। थोड़े टाइम पहले कोरोना की स्टार्टिंग में क्रूड ऑयल का बहुत बुरा हाल चल रहा था, but right now crude oil अपने ऑल टाइम हाई पर है। इंडियन स्टॉक मार्केट भी क्रैश हो गए थे। उसके बाद निफ्टी ने अपना new all time high create किया। इसी तरह आपको crypto को भी लेकर चलना चाहिए। टेन थाउजेंड डॉलर के अराउंड से bitcoin ने अपना अप ट्रेंड स्टार्ट किया था और सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर के हाई को टच किया एंड अभी bitcoin का प्राइस ट्रेड कर रहा है ट्वेंटी टू थाउजेंड डॉलर के अराउंड। जैसे ही bitcoin में बियर रन कंप्लीट होगा उसके बाद हमें बुलिश ट्रेंड देखने को मिलेगा। इसलिए मार्केट में अपनी पोजीशन को होल्ड करके रखिए और यहाँ से अपनी पोजीशन को एवरेज करना भी स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि ऑलमोस्ट सभी ओल्ड कॉइन 80% तक करेक्ट हो चुके हैं। यही राइट टाइम है मार्केट में स्मॉल पोजीशन में बाइंग करने का। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड लास्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. जय हिंद।